हे हेलो गाइस, तो आप देख पा रहे होंगे कि मैं gta 5 में रियल कार चला रहा हूँ। जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं ये फोर्ड मस्टैंग चला रहा हूँ, ठीक है। तो ये सब पॉसिबल हो पाया mod से, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरे पास बुगाटी भी है, मतलब ठीक है। तो यहाँ पर रियल कार आपको कैसे ऐड करना है आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले आपको क्या करना होगा, menyoo trainer इंस्टॉल करना होगा और आपको ओपन आईवी इंस्टॉल करना होगा। तो इसका वीडियो मैं बना चुका हूँ, वो भी लेटेस्ट वर्जन के साथ, ठीक है। तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और आई बटन पे भी आ रहा होगा, तो आप उस वीडियो को 100% उस वीडियो को देख लेना, तभी आप menyoo trainer इंस्टॉल कर पाओगे, ओपन आईवी इंस्टॉल कर पाओगे। उसके बाद ही यहाँ पे जो कार को ऐड करना है उसके बाद हम लोग ये स्टेप करेंगे, ठीक है। तो आप मेन्यू एकदम से इंस्टॉल करना और ये वीडियो मेरा देख लेना, और ये वीडियो में मैंने menyoo trainer और ओपन आईवी दोनों ही बताया है। तो अब आपको क्या करना है, गूगल क्रोम पे चले आना है और G T A five mods dot com search कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे mods देखने को मिल जाएंगे। तो सिंपली हमें क्या करना है, व्हीकल्स में चले जाना है और यहाँ पे बहुत सारे कार हैं, आपको जो मर्जी है वो डाउनलोड करके ऐड कर सकते हो। यहाँ पे मैं मोस्ट लाइक वाले में जाऊंगा और देखता हूँ कि मैं यहाँ पे, आप देख सकते हैं यहाँ पे लैम्बोर्गिनी मिल जाएगी आपको, यहाँ पे आपको बुगाटी मिल जाएगी, तो आपको मर्सिडीज मिल जाएगी और आपका जो भी मन करता है वो आप अपने gta 5 में ऐड कर सकते हैं, वो भी रियल और गजब का मतलब गाइस दिखता है। और नॉर्मल कार से इन सब की स्पीड बहुत ही ज़्यादा होती है, ठीक है। तो आपको भी चाहिए मतलब ये सारे कार, तो आप मतलब वीडियो को फुल देखो, आप 100% यहाँ पे। तो मैं क्या करता हूँ, ये फोर्ड को मैं सबसे पहले डाउनलोड कर लेता हूँ, ठीक है। आपका जो मर्जी करेगा आप उसे डाउनलोड करिएगा। तो मैं यहाँ पे फोर्ड को डाउनलोड कर लेता हूँ और एक और कार मैं ले लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे एक और कार हम लोग चूज कर लेते हैं, यहाँ पे बुगाटी ले लेते हैं, ठीक है। तो इसे भी आपको डाउनलोड कर लेना। सिंपली जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। और ये विन जिप में होगा, तो आपको विनरार चाहिए होगा इसे एक्सट्रैक्ट करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे तीन डॉट पे क्लिक करता हूँ, शो इन फोल्डर पे चला जाता हूँ। अब यहाँ पे क्या करना है, हमें इसे एक्सट्रैक्ट करना है, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपली इस तरह से एक्सट्रैक्ट करना है और एक्सट्रैक्ट करने के लिए आपके पास विनरार होना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने एक्सट्रैक्ट कर लिया। अब मैं यहाँ पे फोर्ड मस्टैंग को भी एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ। तो गाइज यहाँ पे मैंने एक्सट्रैक्ट कर लिया है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, फोर्ड मस्टैंग वाले में चले जाना है, अपडेट में चले जाना है, सिक्सटी फोर में चले जाना है, डीएलसी पैक्स में एमजीटी, ठीक है। तो हमें क्या करना है, इस एमजीटी को कॉपी कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने एमजीटी को कॉपी कर लिया, इस फोल्डर को कॉपी कर लिया हूँ। अब gta 5 के मेन फोल्डर में चले जाना है और आपको यहाँ पे mods में चले जाना है, ठीक है। mods में अगर देखिए, अगर आपने menyoo trainer इंस्टॉल किया होगा तभी आपको यहाँ पे mods देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आप मेरा पुराना वीडियो मतलब जरूर देखेगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। अब आपको एक्स सिक्सटी फोर में चले जाना है, डीएलसी पैक्स में चले जाना है, ठीक है। तो डीएलसी पैक्स में जाके यहाँ पे सिंपली आपको पेस्ट कर देना है। अब आपको कुछ भी नहीं करना है। इसी तरह से हमारा एक कार ऐड हो गया। अब हमें क्या करना है कि अब हम लोग बुगाटी को भी ऐड कर लेंगे। तो बुगाटी वाले फाइल में चले जाते हैं, ऐड यहाँ पे बुगाटी और इस बुगाटी वाले फोल्डर को कॉपी कर लेना है, ठीक है। हमने फिर से कॉपी कर लिया है। अब gta 5 के मेन फोल्डर में जाएंगे, mods में चले जाएंगे, mods में यहाँ पे आ गया, अपडेट में आ गया, एक्स सिक्सटी फोर में आ गया, डेटा में आ गया, नहीं डी एल सी पैक्स में आ गया। अब यहाँ पे मुझे सिंपली पेस्ट कर देना है, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने पेस्ट कर दिया है। अब हमें क्या करना है, अब हमें ओपन आईवी खोल लेना है। तो अब ओपन आईवी से हम क्या करेंगे, जो डीएलसी लिस्ट है उसे हम लोग अपडेट करेंगे। तो यहाँ पे मेरा ओपन आईवी खुलने में थोड़ा सा टाइम लगेगा और आप लोगों ने अभी तक ओपन आईवी नहीं इंस्टॉल किया तो ओपन आईवी इंस्टॉल कर लेना, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी स्टेप है, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा इंतजार कर लेते हैं। यहाँ पे मेरा ओपन आईवी खुल गया है। अब एडिट मोड पे मुझे सिंपली क्लिक कर देना है। यहाँ पे एडिट मोड पे मैंने क्लिक कर दिया है। एडिट मोड पे क्लिक करने के बाद आपको सीधे mods में चले जाना है, फिर आपको अपडेट में चले जाना है, फिर आपको यहाँ पे अपडेट डॉट आर पी एफ में चले जाना है, फिर आपको कॉमन में चले जाना है, डेटा में चले जाना है। अब यहाँ पे स्क्रॉल कर देना। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं D L C list dot X M L, यहाँ पे सिंपली आपको एडिट पे क्लिक कर देना, राइट क्लिक करके एडिट पे क्लिक कर देना है। अब हमें क्या है, यहाँ पे कुछ लाइनें यहाँ पे हमें ऐड करनी है। तो यहाँ पे क्या करना है, आप ऊपर वाले लाइन को क्या कर लीजिए, सिंपली आप इसे कॉपी कर लीजिए इस तरीके से ड्रैग करके यहाँ पे, ठीक है। अब मैंने इसे कॉपी कर लिया है, कंट्रोल सी से मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। तो मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया है। अब मुझे क्या करना है, इसे इरेज कर देना है यहाँ पे, यहाँ से इतना आपको इरेज करना है। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं ये बुगाटी है, तो मैं यहाँ पे रीनेम पे क्लिक करूंगा और ये बुगाटी जो लिखा है इसे मैं कंट्रोल सी से कॉपी कर लूंगा और यहाँ पे कंट्रोल we से बुगाटी को पेस्ट कर दूंगा। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया। मेरा एक कार्ड यहाँ पे अपडेट हो चुका है। अब मुझे एक कार्ड और इसी तरह सेम तरीके से एक और ऐड करना है, ठीक है। तो यहाँ पे फिर से मैंने यहाँ पे कॉपी पेस्ट किया, मैं यहाँ पे बुगाटी मैं इरेज करूँगा। अब सिंपली मैं क्या करूँगा, यहाँ पे जो एम जी टी है एक बार मैं देख लेता हूँ कि वो एम जी टी ही लिखा हुआ है ना, क्योंकि मतलब एकदम श्योर आपको वही लिखना है। अगर आपने हल्का सा भी गड़बड़ी किया तो आपका कार स्पॉन नहीं होगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे देख लूँ कि फाइल का क्या नाम है, तो फाइल का नाम एम जी टी है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे राइट क्लिक करता हूँ, रीनेम पे चला जाता हूँ, इसे कॉपी कर लिया कंट्रोल सी से। अब मैं यहाँ कंट्रोल we से पेस्ट कर दूंगा। तो मैंने कंट्रोल we से पेस्ट कर दिया। अब मुझे क्या करना है, सिंपली आपको सेव कर देना है। तो यहाँ पे मैंने दो कार ऐड कर लिया अपने गेम के अंदर। तो अब हम लोग क्या करेंगे, सिंपली हम लोग अपना गेम खोलेंगे, gta 5 खोलेंगे। तो आपको gta 5 मेरा खुल चुका है। आप menyoo trainer आपको एफ एट से प्रेस करके एफ एट से menyoo trainer खोल लेना है, और अगर आपका लैपटॉप है तो F N plus F eight दबा देना। फिर आप लोग व्हीकल स्पॉनर में चले जाइए। फिर आपको क्या करना है, एकदम नीचे चले आना है, ठीक है, एकदम नीचे आपको चले आना है। आ, वहाँ पे लिखा हुआ input, input model, input model पे आपको सिंपली एंटर करना है। अब मैं यहाँ पे बुगाटी लिख दूंगा, जो फाइल का नाम था सिंपली आपको वो लिखना है। जैसे मैं बुगाटी प्रेस करता हूँ, यहाँ पे एंटर दबाता हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं गाइस मेरा बुगाटी यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपने gta 5 में रियल कार ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो गाइस देखो, अगर आप अभी तक यहाँ तक वीडियो देख लियो तो आपको सबसे पहले क्या करना है कि मेरा जो पुराना वाला वीडियो है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रखा हूँ, वहां सबसे जाइए और आप उस वीडियो को ध्यान से देखिए, menyoo trainer इंस्टॉल करिए, ओपन आईवी इंस्टॉल करिए, उसके बाद इस वीडियो को देखिए तो आप 100% यहाँ पे आप कार यहाँ पे ऐड कर पाएंगे, रियल कार। और देख सकते हैं इसकी स्पीड बहुत ही ज़्यादा है, 300 प्लस स्पीड है इसकी। और यहाँ पे मैं मतलब लड़ भी गया, ठीक है, और मतलब क्या ही बताऊँ, मर भी गया लड़के। तो यहाँ पे अब हम लोग फोर्ड निकाल लेते हैं। अब देखो क्या करना है, फिर से आपको व्हीकल स्पॉनर पे चले जाना है, इनपुट मॉडल पे चले जाना है। अब यहाँ पे मैं लिखूंगा एम जी टी, ठीक है, तो एम जी टी मैं लिखता हूँ। एम जी टी लिखने के बाद यहाँ पे देख सकते हो मेरा फोर्ड मस्टैंग आ गया है, ठीक है। और आप इसका कलर वगैरह, टायर वगैरह जो मर्जी आप menyoo trainer से इसे आप मतलब कस्टमाइज भी कर सकते हो। तो चलो मैं आपको कस्टमाइज भी करके दिखाता हूँ, क्योंकि मुझे अभी जो मेरा फोर्ड मस्टैंग यहाँ पे आया, मुझे इसका कलर कुछ खास पसंद नहीं आ रहा है, ठीक है, थोड़ा मतलब अजीब सा लग रहा है। तो मैं इसे क्या करता हूँ, मैं इसे थोड़ा सा कस्टमाइज कर लेता हूँ। तो मैं यहाँ पे चला जाऊँगा सिंपली मेन्यू कस्टम में, ठीक है, मेन्यू कस्टम में चला गया। फिर यहाँ पे इंजन ब्रेक वगैरह जो भी आपको सस्पेंशन जो भी आपको चेंज करना है, यहाँ पे मैं कलर चेंज करने वाला हूँ, ठीक है। तो मैं कलर यहाँ पे चेंज करूँगा। तो देखिए आप इस तरीके से आप अपना कार भी कस्टमाइज कर सकते हैं menyoo trainer से, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप बहुत सारे, मतलब यहाँ पे यार गाइस बहुत ही ज़्यादा ऑप्शन है आपके। तो यहाँ पे मुझे येलो बहुत ज़्यादा पसंद आया। तो इस तरीके से आप कस्टमाइज भी कर सकते हैं menyoo trainer से। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर देना, चैनल पर नहीं हो गाइस सब्सक्राइब कर लेना, और सारे इंपॉर्टेंट लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो फिलहाल के वीडियो इतना ही, बाय बाय गाइस।